Hello everyone, welcome to this channel. कैसे हैं आप सब? होप आप सब अच्छे होंगे। सो गाइज, आज हम बात करने वाले हैं इस वक्त आपके माइंड में जो भी पर्सन चल रहे हैं राइट now, वो आपको क्या अर्जेंट मैसेज देना चाहते हैं। Timeless reading है, जब आप इसे देख रहे होंगे तभी सबसे रेजोनेट होगी। एंड general reading है, जितने मैसेजेस आपसे रेजोनेट हो उतने लीजिएगा, बाकी को स्किप कीजिएगा। एंड एनर्जी आपसे मैच करती है तो एनर्जी को क्लेम करना मत भूलिएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट में जय सिया राम लिख सकते हैं। Okay, so hand written messages देखते हैं। लेके प्रभु का नाम, जय सिया राम। So first message we have, it's hard for me to open up. So ये ऐसा इंसान है जिसके लिए इजी नहीं है अपनी फीलिंग्स को कन्फेस uh, करना, ये ईजिली ओपन अप नहीं हो पाते हैं। मे बी आप एक्सप्रेसिव हैं बट ये नहीं है। लिसन अप योर इंट्यूशंस, ये आपसे कह रहे हैं कि ये कुछ नहीं बोलेंगे, बस आप अपनी इंट्यूशन की सुनिए और अपने दिल से पूछिए कि आपसे क्या कहना चाहते हैं। हम्म, एक्शन। सो आपके पर्सन आपके टुवर्ड्स एक्शन लेने के बारे में सोच रहे हैं, इनकी तरफ से कोई एक्शन आ सकता है। ये बोलेंगे नहीं, ये डायरेक्ट एक्शन लेंगे। ओके, अबंडेंस। सो मेरे व्यूवर्स, आपको कहीं से अबंडेंस मिल सकती है, कहीं से आपको पैसा रिसीव हो सकता है। I am focusing on building a future. आपके पर्सन इस वक्त अपने फ्यूचर को लेके बहुत ज़्यादा कंसर्न है, बहुत ज़्यादा इनका फोकस फ्यूचर को लेके है। मतलब इनको एक ब्राइट फ्यूचर चाहिए आपके साथ, और उसके लिए वही बात है भाई, आपको अगर स्टेबिलिटी देनी है तो पहले खुद तो स्टेबल हो। सो इसलिए खुद को स्टेबल करने में लगे पड़े हैं। I want to change. आपके पर्सन चेंज होना चाहते हैं, खुद में चेंज लाना चाहते हैं। हो सकता है कभी आपने इनसे कहा था कि तुम्हें बदलने की ज़रूरत है और अभी ये बदल रहे हैं। अभी ये मत कहना मेरे व्यूवर्स कि मैम ये तो कब का बदल गए। I am ready to fight for this relationship. अरे अभी पॉजिटिव वे में चेंज हो रहे हैं, अभी ये रेडी हो रहे हैं इस रिलेशनशिप के लिए एक्शन लेने के लिए, इस रिलेशनशिप में जो भी चैलेंजेस हैं उनको फेस करने के लिए रेडी हो रहे हैं। ये वैसे चेंज नहीं हो रहे, अभी ये ऐसे चेंज हो रहे हैं। <laughs> ओके, कहीं मन नहीं लग रहा, सो इनका मन कहीं नहीं लग रहा, आपके बिना इनका मन जो है वो कहीं नहीं लग रहा है। Okay, next we have financial issues. As I said कि आपके जो पर्सन है इनके पास स्टेबिलिटी नहीं है। अगर ये खुद स्टेबल नहीं होंगे तो आपको स्टेबिलिटी कहाँ देंगे। सो अभी ये थोड़े से फाइनेंस इनके लो चल रहे हैं, उस पर फोकस कर रहे हैं। I am trying to gain courage to explain my feelings. भाई इनमें इतने गट्स नहीं हैं, मतलब इनमें इतनी अभी हिम्मत नहीं है कि अपनी फीलिंग्स आपसे शेयर कर सकें, बट ये ट्राई कर रहे हैं, ये करेज, ये हिम्मत जुटा रहे हैं। डेफिनेटली कहेंगे आपसे। ट्रिपल वन का साइन है जो कि बताता है एक न्यू बिगनिंग को, इस कनेक्शन में एक न्यू बिगनिंग होने वाली है, और ये अवेकनिंग का भी साइन है।
अवेकनिंग का भी नंबर है। No one can ever replace you. इनको इतना तो अच्छे से पता है कि आपकी जगह इनकी लाइफ में कोई नहीं ले सकता, आप तो आप हैं। Please talk to me, okay, your silence is killing me. So please ये आपसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आप इनसे बात करिए। आप जो अचानक से चुप हो गए हैं, ये चुप्पी कहीं ना कहीं, आपका ये साइलेंस कहीं ना कहीं इनको अंदर ही अंदर किल कर रहा है। जस्टिस, सो आपके साथ जस्टिस होने वाला है मेरे व्यूवर्स। यूनिवर्स आपको जस्टिस देने वाले हैं। आपके पर्सन को भी एहसास हो रहा है कि शायद आपके साथ जस्टिस नहीं हुआ है, सो अभी आपको जस्टिस देने वाले हैं। ट्रस्ट मी, प्लीज़ इनका ट्रस्ट करें। ये आपसे कह रहे हैं कि ट्रस्ट मी, जो भी चीज़ें गलत हुई थी पास्ट में मैं सब ठीक कर दूँगी या सब ठीक कर दूँगी। जेंडर स्पेसिफिक नहीं है, अपने हिसाब से ले लीजिएगा, आपके पार्टनर लड़का है या लड़की। How can you love me so much, ये आपसे पूछ रहे हैं कि आप मुझसे इतना प्यार कैसे कर सकते हो। सो, बताइए इनको, आपने इनसे इतना प्यार क्यों किया। हार्ट ब्रेक, हो सकता है आपने इनसे इतना प्यार किया फिर भी इन्होंने आपका हार्ट जो है वो ब्रेक कर दिया, या फिर हो सकता है कि अब ये हार्ट ब्रोकन है। I can't leave them. ये थर्ड पार्टी की तरफ इशारा कर रहा है ये मैसेज, ये उनको नहीं छोड़ सकते, अभी वो टाइम नहीं आया है जहाँ ये थर्ड पार्टी को छोड़ सके। I exist but I am not living. आपके पर्सन इस दुनिया में एग्जिस्ट तो करते हैं, भाई फलाने नाम का फलाना पर्सन फलानी जगह है, लेकिन ये जी नहीं रहे हैं। ट्रू लव, इनको ऐसा लगता है कि ये जो कनेक्शन है आपका, ये जो लव है, ये ट्रू लव है, फेक नहीं है, ये ट्रूली आपसे लव करते हैं। इन अ वर्क इन प्रोग्रेस, आपके पर्सन भी इन अ वर्क कर रहे हैं, ये भी अपने अंदर सुधार लेके आ रहे हैं, जहाँ जहाँ इनको सुधरने की ज़रूरत है वहाँ वहाँ ये सुधार कर रहे हैं। I never let you go, आपके पर्सन आपको कहीं नहीं जाने देंगे, कभी नहीं छोड़ेंगे आपको, ये आपसे कनेक्टेड रहेंगे ही रहेंगे, चाहे आप माने या ना माने। I feel I am dying inside, इनको ऐसा फील हो रहा है जैसे ये अंदर ही अंदर मरे जा रहे हैं। ओके, नेक्स्ट है, next message, please guys avoid कीजिएगा बैकग्राउंड नॉइज़ को। अरेंज मैरिज, हो सकता है इनकी जहाँ कहीं भी शादी हुई, अगर ये मैरिड हैं तो इनकी जहाँ कहीं भी शादी हुई है वहाँ ये बिल्कुल खुश नहीं है। How could you do this to me, so ये आपसे पूछ रहे हैं कि आप मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हो, भाई क्या कर दिया आपने। देखते हैं नेक्स्ट मैसेज क्लैरिफाई करेगा इस मैसेज को। डिसऑनेस्टी, ओके, इनको ऐसा लगता है कि आप भी डिसऑनेस्ट हो गए थे इस कनेक्शन में, ये आपको ब्लेम कर रहे हैं, चाहे आप फिर ऐसा आपने किया हो या नहीं किया हो, बट इनको ऐसा लगता है कि आपने इनके साथ कुछ तो गलत किया है। ब्रदर इश्यूज, हो सकता है आपने आ, अपने भाई को सब कुछ <laughs> बता दिया और इनकी पिटाई करवा दी। <laughs> ब्रदर का, जस्ट किडिंग, ब्रदर का इशू हो सकता है आप दोनों के बीच। लव मैरिज हो सकता है इनके ब्रदर या आपके ब्रदर नहीं चाहते कि आप दोनों की लव मैरिज हो, बट हाँ आप दोनों तो ज़रूर चाहते हो कि आप लोगों की लव मैरिज हो, नो मैटर ये मैरिड है अनमैरिड है।
वाओ, जाते जाते क्या गुड न्यूज़ दी है यूनिवर्स ने हमें, थर्ड पार्टी एंडिंग सुन। आप दोनों के बीच जो भी थर्ड पार्टी है, चाहे इनका भाई हो, चाहे इनकी बहन हो, मदर हो, जो भी हो, ये जो भी थर्ड पार्टी है, जो भी दीवार बन के खड़ी है आप दोनों के बीच, आप दोनों का मिलन नहीं होने दे रही, आपका हारमोनियस यूनियन नहीं होने दिया जा रहा, जो भी थर्ड पार्टी है वो बहुत जल्द एंड होने वाली है। Okay, so this is my new deck. अभी इस डेक से देखते हैं आपके पर्सन और क्या मैसेज देना चाहते हैं आपको। सो पिक अ पाइल रीडिंग करने वाले हैं। यहाँ पर मैं पाइल रेडी कर रही हूँ आप लोगों के ही सामने। एक पाइल का चुनाव कीजिएगा, देखते हैं और क्या स्पेसिफिक मैसेज आपके पर्सन आपको देना चाहते हैं। So this is pile number one and this is pile number two. So जल्दी से एक पाइल का चुनाव करें, देखते हैं और क्या सीक्रेट ये आपसे शेयर करना चाहते हैं, इनके मन की बात जो ये नहीं कह पा रहे आपसे, जिन्होंने पाइल नंबर वन को चूज़ किया है। Okay, nothing comes from nothing. Okay, so ये मैसेज मुझे ऐसे बता रहा है जैसे उम, इनको इस वक्त ऐसा लग रहा है, ये आपको बताना चाह रहे हैं कि इनको ऐसा लगता है कि धीरे धीरे होप लूज़ कर रहे हैं इस कनेक्शन में। इनको ऐसा लगता है कि अगर अभी आपके टूवर्ड्स ये कोई एक्शन लेंगे, इंस्टेंट अगर कोई एक्शन लेते हैं तो इनको कुछ नहीं मिलेगा। ठीक है, यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप आपके पर्सन चलना चाहते हैं। सो ये आपसे इन शॉर्ट में कहूँ तो आपको यही मैसेज देना चाहते हैं कि प्लीज़ हैव पेशेंस, पेशेंस रखिए, स्टेप बाय स्टेप ये आप ही की तरफ बढ़ रहे हैं। और अगर इन्होंने जल्दबाजी की या कुछ ऐसा किया, इस वक्त सिचुएशन ऐसी नहीं है जहां ये इंस्टेंट कोई एक्शन ले सके आपके टुवर्ड्स। ओके, जिन्होंने पाइल नंबर टू का चुनाव किया है, communicate and checks and balances great karmic bond. Okay, देखिए यहाँ पर इनको ऐसा लगता है कि आपसे बात तो करना चाहते हैं, नो डाउट कम्युनिकेट करना चाहते हैं, लेकिन इनका किसी थर्ड पार्टी के साथ या किसी थर्ड पर्सन के साथ इनके अभी कर्मा पेंडिंग है। ओके, जब तक वो कर्मा इनका ऐसा समझो, जब तक कि वो कर्मा पेंडिंग रहेगा तब तक ये आपके टुवर्ड्स कोई स्ट्रॉन्ग एक्शन नहीं ले पाएंगे। हाँ, ये आपसे कम्युनिकेट डेफिनेटली करना चाहते हैं और ये आपसे कम्युनिकेट करेंगे भी, लेकिन इतना याद रखिएगा कि ये थर्ड पार्टी को क्लोजर बिल्कुल नहीं दे रहे हैं, इनके अभी कर्मा पेंडिंग हैं। ओके, अभी सॉन्ग क्या डेडिकेट कर रहे हैं आपके पर्सन आपको? सो सॉन्ग है तुझे कैसे पता ना चला कि दिल तुझे प्यार करता है। भाई कैसे पता नहीं चला आपको? आपको पता होना चाहिए था ना। सो, इसमें भी देखो भाई आप ही को ब्लेम किया जा रहा है। ऑल राइट, सेकंड सॉन्ग है तरसती है निगाहें मेरी, तकती हैं राहें तेरी, चाहिए पनाह तेरी, ये कैसे मैं बताऊं तुझे सोती नहीं आंखें मेरी, कटती नहीं रातें मेरी। सो, इनकी निगाहें तरस गई हैं आपके दीदार के लिए, रातों को उल्लू की तरह जागते रहते हैं, आपको मिस करते रहते हैं, ओवर थिंकिंग है। सो, दोनों ही ब्यूटीफुल सॉन्ग है, सुन लीजिएगा। लिटरली आपको ब्लेम कर रहे हैं कि आप इनके हाल से अनजान कैसे हैं, इनका हाल से बेहाल हो रखा है, लेकिन आपको कुछ पड़ी नहीं है। सो गाइज ये थी छोटी सी रीडिंग, होप आपसे रेजोनेट की है। रेजोनेट की है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट करना ना भूलें। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, अपना ख्याल रखें। जय सिया राम।